रामार काल में सोने की लंका की खुबसूर्ती के चर्चे दूर दूर तक थे। एक बार रावर वहां से गुजरा तो स्वन नगरी को देख कर मोहित हो गया, उसके मन में लाला चा गया, रावर ब्राह्मार का बेश धारन कर शिवजी के पास गया और दान में सोने की लंका मांग ली। शिवजी ने सोने की लंका उसे दे दी, इस तरह रावर ने धोके से सो सोने की लंका छीन ली थी जब पार्वती को पता चला कि रावण ने छलकपड से सोने की लंका हथिया ली है तो उन्हें बहुत गुसा आया पार्वती ने रावण को श्राब दिया कि एक दिन लंका आग में भस्म हो जाएगी और कुछ सालों बाद ऐसा ही हुआ जब हनुमान लंका को आग में भस्म कर दिया